नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे महिला बिग बैश लीग दो हज़ार चौबीस के नॉकआउट मैच के बारे में, जो होगा सिडनी के ड्रमोयन ओवल पर सिडनी थंडर वुमन और होबार्ट हरिकेन्स वुमन के बीच। तो चलिए जानते हैं इस मैच की सारी जानकारी और हमारी भविष्यवाणी। इस समय महिला बिग बैश लीग दो हज़ार चौबीस का वह महत्वपूर्ण मोड़ आ चुका है जहां लीग के सभी मैच खत्म हो चुके हैं और अब यह नॉकआउट मैच है। सिडनी थंडर वुमन की टीम अपना आखिरी league match Melbourne Renegades women के खिलाफ हार चुकी है। वहीं दूसरी ओर होबार्ट हरिकेन्स वुमन ने अपने आखिरी मैच में पर्थ स्कॉर्चर्स वुमन को हराया। सिडनी थंडर वुमन की टीम घर पर अच्छा प्रदर्शन करती आई है और इस सीजन में सिडनी में सिर्फ एक बार हार मिली है। यह उनके आत्मविश्वास को और बढ़ाता है क्योंकि वे यहाँ की पिच और परिस्थितियों से अच्छे से वाकिफ हैं। वहीं होबार्ट हरिकेन्स वुमन की टीम की बैटिंग लाइनअप काफ़ी मजबूत है, लेकिन उनकी मिडिल ऑर्डर में कुछ खामियां हैं। इस मैच में हारने वाली टीम टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगी और इसीलिए हमें एक कड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा। सिडनी थंडर वुमन की टीम को पिछले मैच में मेलबर्न रेनेगेड्स वुमन के खिलाफ नौ विकेट से हार का सामना करना पड़ा था। टीम की बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही विभागों में निराशाजनक प्रदर्शन था। इस हार के बाद कप्तान फोबी लिचफील्ड उम्मीद कर रही हैं कि उनकी टीम इस मैच में शानदार वापसी करेगी और अगले राउंड में पहुंचेगी। फोबी लिचफील्ड को अपनी टीम के लिए अच्छा प्रदर्शन करने की उम्मीद है, खासकर शीर्ष क्रम के बल्लेबाजों से। चमारी अथापत्थु और जॉर्जिया वॉल को पारी की शुरुआत में अच्छा प्रदर्शन करना होगा क्योंकि इन दोनों की फॉर्म चिंता का विषय है। इसके अलावा फोबी लिचफील्ड को मध्यक्रम में मजबूत साझेदारियां बनाने की ज़रूरत होगी और टाहलिया विल्सन और जॉर्जिया एडम्स से उम्मीद की जा रही है कि वे अच्छी बल्लेबाजी करें। सैमीजो जॉनसन और अनिका लीरॉयड से निचले क्रम में तेज रन की उम्मीद है। सिडनी थंडर की गेंदबाजी में सैमांथा बेट्स का प्रदर्शन शानदार रहा है और उन्हें जल्दी विकेट लेने की ज़रूरत है। शबनीम इस्माइल को अपनी फॉर्म में सुधार करना होगा और नई गेंद से बेहतर प्रदर्शन करना होगा। टैनेल पेस्चेल और चमारी अथापत्थु के मिडल ओवर्स में किए गए स्पेल मैच का रुख बदल सकते हैं। हन्ना डार्लिंगटन और जॉर्जिया एडम्स को भी अच्छा समर्थन देना होगा। वहीं होबार्ट हरिकेन्स वुमन की कप्तान एलिस विलानी की टीम ने जब सबसे ज्यादा ज़रूरत थी तब अपनी बेहतरीन cricket दिखाई। पर्थ स्कॉर्चर्स वुमन के खिलाफ उन्होंने तीन विकेट से जीत हासिल की, जिससे वे पॉइंट्स टेबल में ऊपर पहुंची और इस राउंड में जगह बनाई। होबार्ट हरिकेन्स वुमन का सिडनी थंडर के खिलाफ रिकॉर्ड अच्छा है और विलानी चाहेंगी कि उनकी टीम उस जीत से प्रेरणा ले। लिजेल ली इस सीजन में टीम की प्रमुख रन स्कोरर रही हैं। उन्हें और एलिस विलानी को पारी की शुरुआत में अच्छा प्रदर्शन करना होगा क्योंकि सिडनी थंडर वुमन की नई गेंद की आक्रमण अच्छी रही है। मिडिल ऑर्डर में थोड़ी खामियां हैं और निकोला कैरी, सूजी बेट्स और हीथर ग्राहम को अच्छा प्रदर्शन करना होगा।
इसके बाद टबैथा सेविल और कैथरीन ब्राइस को फिनिशर्स के रूप में अच्छा योगदान देना होगा। गेंदबाजी विभाग में होबार्ट हैरिकेन्स वुमन की टीम को बेहतर प्रदर्शन की आवश्यकता है। मोल्ली स्ट्रानो और रोजमेरी मेयर को नई गेंद से अच्छी शुरुआत देनी होगी। लॉरेन स्मिथ और निकोला केरी ने पिछले मैच में अच्छा प्रदर्शन किया था और उन्हें वही प्रदर्शन दोहराना होगा। एमी स्मिथ और कैथरीन ब्राइस को भी अच्छे प्रदर्शन की ज़रूरत होगी। अब बात करते हैं मैच स्थल ड्रमोयन ओवल की। यह मैदान बल्लेबाजों के लिए एक बेहतरीन स्थल है, जहां बैट और बॉल दोनों को अच्छा प्रदर्शन करने का मौका मिलता है। यहां गेंद बल्ले पर आसानी से आती है और तेज गेंदबाजों को भी पिच से उछाल और गति मिलती है। स्पिन गेंदबाजों को यहां ज्यादा मदद नहीं मिलती। तो दोस्तों, आज का यह नॉकआउट मैच काफ़ी रोमांचक होने वाला है, जहां सिडनी थंडर वुमन और होबार्ट हैरिकेन्स वुमन के बीच कड़ा मुकाबला होगा। दोनों टीमों को जीतने के लिए अपनी पूरी ताकत लगानी होगी और हमें एक बेहतरीन मुकाबला देखने को मिलेगा। ये थी आज की हमारी जानकारी। अगले मैचों की अपडेट्स के लिए जुड़े रहें हमारे साथ। धन्यवाद।
दोस्तों, हमारी लगातार toss prediction, मैच भविष्यवाणी, पावर प्ले स्कोर रन, पहली पारी में कितने रन बनेंगे, बैक टू बैक पास होती जा रही है। हमारी मैच भविष्यवाणी जानने के लिए हमारे टेलीग्राम लिंक से कनेक्ट होना है। वो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए टेलीग्राम लिंक पर क्लिक करके हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं।